Good morning. Good morning everyone. Today we are going to learn General Knoledge, a very interesting topic. आज हम लोग लर्न करेंगे General Knoledge में animals, animals के बच्चों के नेम्स। जैसे हम लोग ह्यूमंस हैं, हम लोग क्या हैं? हम लोग ह्यूमंस हैं। ह्यूमन का मतलब क्या होता है? ह्यूमन मतलब होता है आदमी। तो हम आदमी हैं। आदमी के बच्चों को क्या कहते हैं? वो तो आपको बहुत अच्छे से याद होगा। आप लोग याद करिए, जब असेंबली होती है स्कूल में तो टीचर्स बोलते हैं कि सारे किड्स, सारे किड्स एक साथ खड़े होंगे। ह्यूमंस के बच्चों को हम लोग बेबी भी कहते हैं, है ना? हम लोग ऐसे बात करते हैं ना कि ये बेबी बॉय है, ये बेबी गर्ल है। ह्यूमंस के बच्चों को हम लोग चाइल्ड या चिल्ड्रन भी कहते हैं। Child is singular, child means single child and children means more than one child. Okay, तो ये तो हमें पता है कि ह्यूमन के बच्चों को हम लोग क्या कहते हैं? किड्स कहते हैं, चाइल्ड कहते हैं एंड बेबी कहते हैं। लेकिन क्या हमें ये पता है कि हम लोग animals के बच्चों को क्या कहते हैं? पता है, डिफरेंट डिफरेंट animals के बच्चों को ना डिफरेंट डिफरेंट नेम्स किससे बुलाया जाता है। हमारे आसपास तो बहुत सारे animals पाए जाते हैं, जैसे डॉग है, cat, deer, elephant, bear, sheep. तो जितनी भी डिफरेंट डिफरेंट animals हैं ना, तो उनके बच्चों के नाम भी डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। जैसे हम लोग डॉग के छोटे बच्चे को क्या कहते हैं? पप्पी। लुक here, dog के छोटे बच्चे को क्या कहते हैं हम लोग? पप्पी। This is dog, ये डॉग है, ये बड़ा डॉग है और ये उसका बेबी है। तो ये डॉग के बेबी को क्या कहते हैं हम लोग? पप्पी। डॉग का बेबी क्या कहलाता है? पप्पी। This is cat और ये कैट का बेबी है। कैट का बेबी क्या कहलाता है? किटन। जो एकदम छोटे छोटे से कैट होते हैं ना, एकदम छोटे, जो अभी अभी जन्म लिए हैं या फिर बहुत ही छोटे हैं, थोड़े दिनों के अभी हैं, तो ये बहुत प्यारे होते हैं। ये आपको हार्म भी नहीं करते, ये आपके साथ खेलते हैं। और ये क्या होता है? इसे क्या कहते हैं? किटन। कैट के बेबी को क्या कहते हैं? किटन। तो आज हमें यही लर्न करना है। आज हम लर्न करेंगे जो भी हमारे आसपास में animals पाए जाते हैं, जिनको हम जानते हैं, उनके babies के नेम्स, उनके babies के names. So let's start. Dog. Dog के babies को क्या कहते हैं? पप्पी। डॉग के बेबी को क्या कहते हैं? पप्पी। कैट के बेबी को क्या कहते हैं? किटन। कैट के बेबी को किटन। यानी कि आप जब कभी भी आप एक एकदम बहुत ही छोटा सा कैट देखेंगे, मतलब कैट का बेबी देखेंगे, तो आप उसे कैट नहीं बोलेंगे, आप उसे क्या बोलेंगे? आप उसे किटन बोलेंगे। जब आप बड़ा डॉग देखेंगे तो आप उसे डॉग बोलेंगे। लेकिन एक डॉग के बेबी को देखेंगे जो बहुत ही छोटा है, अभी बहुत, आ, तेज़ी से बार्क नहीं कर सकता। डॉग क्या करते हैं? डॉग, डॉग जो है ये बार्क करते हैं। बार्क मतलब भौंकना। Bark, B A R K, bark means भौंकना। यानी कि डॉग का साउंड कैसा होता है? ये बार्किंग साउंड होता है, ये बार्क करता है। और कैट क्या करती है? कैट तो मियाओ करती है, M E O W, meow. So dog के बेबी को क्या कहते हैं? पपी। एंड कैट के बेबी को क्या कहते हैं? Kitten. Okay, come to the next. The next animal is horse. Okay, आप लोग कभी देखा है एकदम छोटा सा हॉर्स, एकदम छोटा सा, मतलब हॉर्स का बेबी देखा है कभी आप लोगों ने? हॉर्स के बेबी को कहते हैं foal, foal, F O A L, foal. So हम लोग लर्न करेंगे जब भी हम कभी बड़ा सा हॉर्स देखेंगे, सो क्या बोलेंगे उसे? This is horse. और हॉर्स के बेबी को क्या बोलेंगे? फोयल। यानी कि जब भी हम लोग स्मॉल हॉर्स देखेंगे जो एकदम बेबी जैसा है, हॉर्स का बेबी है, सो उसे हम लोग बेबी नहीं बोलेंगे, उसे क्या बोलेंगे? फोयल, फोयल, फोयल। उसे हॉर्स भी नहीं बोलेंगे कि ये स्मॉल हॉर्स है, नहीं, स्मॉल हॉर्स नहीं बोलेंगे, हम लोग बोलेंगे this is foal and this is horse. Horse बड़ा हॉर्स एंड हॉर्स का baby is called foal. Next, next animal is sheep. Sheep, sheep, sheep means भेड़। भेड़ के बच्चे को क्या बोलते हैं? शिप का बेबी क्या, क्या कहलाता है? लैम्ब। शिप का बेबी कहलाता है लैम्ब। सो ये सारे नेम्स हम लोगों को लर्न करने हैं। अच्छा, आपको शिप का यूटिलाइजेशन पता है? शिप हमारे लिए कैसे हेल्पफुल होता है? हम लोग ना शिप का जो हेयर होता है, इससे क्या करते हैं? इससे उलन क्लॉथ्स बनते हैं। शिप के हेयर से उलन क्लॉथ बनता है शिप। और इसके बेबी को क्या बोलते हैं? Lamb. The next, next is duck. Duck, duck, duck के बेबी को क्या बोलते हैं? डकलिंग। सो ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग नाम है। देखो डक और डक के आगे क्या किया? डी यू सी के डक, और इसके आगे क्या लगा दिया? L I N G. So duckling. Duck के बच्चे को क्या बोलते हैं? Duckling. A baby of duck is called duckling. Duckling. Horse, horse foal, ये तो लर्न ही किया था, तो सिर्फ रिवीजन के लिए मैंने डाल दिया यहाँ पे। नेक्स्ट, नेक्स्ट इज काउ। ये तो हमारी, आ, हम लोग इसको अपने घरों में रखते हैं अपने साथ, और ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एनिमल है ना। हम लोग काउ से क्या लेते हैं? काउ से हम लोग दूध लेते हैं, जो मल्टीपल प्रोडक्ट्स बनाते हैं। हम लोग मल्टीपल इडेबल प्रोडक्ट्स बनाते हैं। जैसे दूध से क्या बनता है? पनीर बनता है, कर्ड बनता है। दूध से हम लोग लस्सी बनाते हैं, कर्ड से फिर लस्सी बनाते हैं। दूध से क्या बनाते हैं? दूध से ही घी बनता है, और दूध से हम लोग छाछ भी बनता है। वैसे ही दही बना के फिर उसे छाछ बनाते हैं। यानी कि जो काऊ है तो ये तो हमको बहुत सारे एडिबल प्रोडक्ट्स देती है, बहुत सारे खाने वाली चीज़ें देती है। इनसे, इनके मिल्क से हम लोग प्रोड्यूस करते हैं बहुत सारे। तो ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एनिमल है काउ।
काउ। और काउ के बच्चे को क्या कहते हैं? आप लोगों ने काउ के बच्चे को तो देखा ही होगा इसलिए सबके घर में होता है इनफैक्ट काउ। काउ के बच्चे को बोलते हैं calf, calf, calf. Cow baby is called calf. चलिए नेम्स लर्न करिए। Cow baby is called calf. Okay, the next, next animal is deer. Deer, deer means हिरन। और ये देखो, ये है डियर का बेबी। डियर के बेबी को क्या कहते हैं? Fawn, fawn, F A W N, fawn, fawn, F A W N, fawn. Okay, done. Come to the next. This is bear. Bear, भालू। ये तो वाइल्ड एनिमल में आता है ना। Bear is a wild animal. So bear and bear के बेबी को क्या बोलते हैं? कब। बियर के बेबी को क्या बोलते हैं? Cub, cub, C U B, cub. Cub is bear baby, cub is bear baby. The next is pig. Pig के बेबी को देखो, ये पिग का बेबी है। पिग का बेबी क्या कहलाता है? पिगलेट, पिगलेट। ये भी बहुत सिमिलर है, जैसे अभी हम लोगों ने डक के बेबी को क्या लर्न किया था? डक का बेबी क्या कहलाता है? डकलिंग। यानी कि डक में हम लोग क्या करते हैं? L I N G add कर देते हैं। वैसे ही पिग के बेबी में क्या करते हैं? देखो पिग लिखते हैं, पी आई जी पिग, और उसमें एल ई टी ऐड कर देते हैं, तो पिगलेट। पिगलेट कौन होता है? पिग का बेबी है। ये आपको एक्सरसाइज अभी, अ, प्रोवाइड की जाएगी, आपको ये एक्सरसाइजेस कंप्लीट करने हैं। Then again you will have this exercise, आपको ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट करना है। ओके, आपको यहाँ पे गोट का बेबी लिखना है। गोट के बेबी को क्या कहते हैं? गोट का बेबी कहलाता है किड। ये तो मैंने बताया नहीं, तो मैं बता देता हूँ। गोट का बेबी कहलाता है किड। कैट का बेबी क्या कहलाता है? लुक here, cat. कैट कहाँ पे है? यहाँ पे। कैट का बेबी क्या कहलाता है? किटन। ओके, ये डियर है। डियर का बेबी क्या कहलाता है? अभी अभी लर्न किया हम लोगों ने, डियर का बेबी कहलाता है fawn. And this is what? This is a baby of lion और लायनेस। तो lioness gives birth to, lioness किसको बर्थ करती है? लायनेस बर्थ करती है कब, सी यू बी, यानी कि लायन के बच्चे को भी क्या कहते हैं? कब। लायन के बच्चे को भी कब कहते हैं। एक और कब हम लोगों ने लर्न किया है आज, आप लोग खुद रिकॉल करके बताइए किसके बच्चे को और हम लोग कब कहते हैं। यू नो व्हाट, हम लोग टाइगर के बच्चे को भी कब कहते हैं और लायन के भी बच्चे को क्या कहते हैं? Cub. This is what, this is a baby of kangaroo. Kangaroo के बच्चे को क्या कहते हैं? कंगारू के बच्चे को कहते हैं जोय, जी ओ ई वाई, जोय। ये क्या है? नंबर सिक्स, नंबर सिक्स है रोस्टर या फिर हैन का बेबी। और इसे क्या कहते हैं? आप लोग खुद बताओ, ये तो जानते हो ना।
This is called chick, C H I C K, chick. This is chick, this is chick. So यानी कि गोट के बच्चे को कहते हैं, गोट किड को क्या कहते हैं? किड। लायन किड को क्या कहते हैं? कब। कैट किड को क्या कहते हैं? किटन। कंगारू किड को क्या कहते हैं? जोर। डियर किड को क्या कहते हैं? फॉन। एंड हैन के किड को क्या कहते हैं? चिक। मतलब बहुत छोटे छोटे जो मुर्गे होते हैं या फिर मुर्गियाँ होती हैं उन्हें क्या कहते हैं? चिक। सो आप लोगों की एक्सरसाइजेस भी कंप्लीट करनी है। This is it for today. Bye bye, thank you, have a good day.